आप अगर पूरा वीडियो देख लेंगे तो आपको ट्रीटमेंट के बारे में, इसके कारण के बारे में सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। आप स्क्रीन पर ऐसे फोटोग्राफ्स अभी में आप देख सकते होंगे कि कई लोगों को इसमें बेनिफिट मिला है, इम्प्रूवमेंट दिख रहा है। तो ये क्या ट्रीटमेंट है उसके बारे में हम वीडियो के आखिर में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये विटिलिगो एग्जैक्टली है क्या। ये दो तरीके के होते हैं, यानी कि सेगमेंटल और नॉन सेगमेंटल। सेगमेंटल यानी कि बॉडी के पर्टिकुलर कोई भाग में, लेफ्ट साइड में तो लेफ्ट, या राइट में तो राइट। और नॉन सेगमेंटल जो है वो बॉडी के किसी भी भाग में, यानी कि दोनों तरफ हो सकते हैं। ज़्यादातर ये हमारे हाथों में, हमारे मुंह पर, हमारे पैर पे, पेट की साइड में या पीठ की साइड में दिखाई देते हैं। ये होने का कारण क्या है? ये होने का कारण है हमारे बॉडी के कुछ ऐसे सेल्स हैं जिसे मेलिनोसाइट्स बोलते हैं। उसके अंदर से एक केमिकल रिलीज होता है जिसे बोलते हैं मेलानिन। मेलानिन नाम का जो ये केमिकल है वो हमारी स्किन टोन को प्रिपेयर करता है, यानी कि मेलानिन टोन से मेलानिन जो केमिकल है वो हमारी स्किन टोन को बनाता है। जैसे किसी के अंदर मेलानिन ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है या मेलानिन का प्रमाण ज़्यादा है तो उसका स्किन टोन उतना डार्क होगा, जितना कम होगा उतना स्किन का टोन उसका ज़्यादा लाइटर होगा। तो इस तरीके के पेशेंट में, यानी कि विटिलिगो के पेशेंट में ये मेलानिन नाम का जो केमिकल है वो बनना बंद हो जाता है, क्योंकि जो मेलिनोसाइट्स नाम के सेल है वो सेल डेड हो जाते हैं, माल फंक्शनिंग हो जाता है, ये प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाते हैं। यहाँ तक आपने समझ लिया होगा ऐसा क्यों होता है, क्यों ये सेल ठीक तरीके से काम नहीं कर पाते हैं। सबसे पहला रीज़न है ऑटो इम्यून डिसीज़, यानी कि आपने इम्यूनिटी के बारे में तो सुना ही होगा, हमारी रोग प्रतिरोधक जो शक्ति है उसके बारे में, मगर ये ऑटो इम्यूनिटी है, जो हमारी इम्यूनिटी है वो हमारे शरीर के खिलाफ हो जाती है, यानी हमारे शरीर को ही वो नुकसान पहुंचाने लगती है। उसमें वो टारगेट करती है हमारे मेलिनोसाइट नाम के सेल को, जिसकी वजह से मेलानिन प्रोड्यूस नहीं हो पाता है। दूसरी जो एक रीज़न है वो है फैमिली हिस्ट्री, यानी कि ये जेनेटिकली भी पास हो सकता है या आपके पूर्वजों में किसी को हो तो भी आपको हो सकता है। तीसरा जो रीज़न है वो कैंसर। कैंसर होने के बाद में कई बार ट्रीटमेंट होने के बाद में भी कई लोगों को ये डिसीज़ होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि कैंसर की ट्रीटमेंट्स में उसमें कई बार जो कैंसर के सेल होते हैं वो तो डेड हो ही जाते हैं, मगर उसके साथ साथ में हमारे जो हेल्दी सेल होते हैं उसको भी कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचता है। उसके बाद एक रीज़न है जो बहुत ही कॉमन है, अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसा स्ट्रेसफुल इवेंट हुआ है, कोई ऐसा ट्रॉमा हुआ है, कोई बहुत ही आपके अंदर इमोशनल इम्बैलेंस आया है जो इंटेंस लेवल पर हो, उसके बाद में भी ये डिसीज़ देखा गया है कि लोगों के अंदर डेवलप होता है।
अगर आपके अंदर कोई हार्मोनल चेंजेस भी आए हैं तो उसके बाद में भी ये डिसीज़ होने की संभावना बढ़ जाती है। और इंटेंस लेवल पे सनबर्न यानी कि जो सूर्य की किरणें हैं वो इंटेंस लेवल पे ज़्यादा एक्सपोजर आपका रहा हो तो भी ये सेल को डैमेज कर सकती है, जिससे भी ये विटिलिगो या ल्यूकोडर्मा हो सकता है। अब आते हैं इसकी ट्रीटमेंट के बारे में, जो कि हमारे वीडियो का मेन पार्ट है। कई लोग कहते हैं कि इसकी ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। ये बात आधी सच है आधी झूठ है। अगर आप एलोपैथ की बात करें तो एलोपैथ में इसके लिए कोई इतनी ज़्यादा ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, और जो भी ट्रीटमेंट अवेलेबल है वो इस डिसीज़ को सप्रेस करती है, जिससे कि ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप ल्यूकोडर्मा को सप्रेस कर रहे हैं तो दूसरी कोई बीमारी हो जाए, सपोज़ कि अस्थमा आपको हो जाए, ऐसे यानी कोई भी डिसीज़ को अगर आप सप्रेस करेंगे तो वो जो अंदर प्रॉब्लम चल रही है वो प्रॉब्लम कहीं दूसरे रूप में भी बाहर आ सकती है। तो कई सारे ऐसे डिसीज़ में मैंने देखा है कि स्किन डिसीज़ हो गया या ऐसा कोई भी डिसीज़ हो, उसको सप्रेस करने जाए तो दूसरी समस्या खड़ी हो जाती है। तो ज़्यादातर जो एलोपैथिक में जो ट्रीटमेंट होती है वो दवाई में स्टीरॉयड की ही यूज़ होती है, जिससे कि हमारे शरीर के अंदर दूसरी समस्या भी खड़ी हो सकती है। दूसरे जो कॉस्मेटिक्स सर्जरी वगैरह है या रेज थेरेपी है, दूसरी काफ़ी सारी ऐसी ट्रीटमेंट्स जो कॉस्मेटोलॉजिस्ट करते हैं वो भी अवेलेबल है, मगर वो काफ़ी एक्सपेंसिव होती है और उसकी कोई गारंटी नहीं होती है। क्रीम बेस्ड भी थेरेपी होती है जिससे कि हम लोग उसको टेम्पररी वो जो दाग धब्बा है उसको ढक सकते हैं। ये भी एक ऐसी ट्रीटमेंट है जिससे हमारा कॉन्फिडेंस लेवल वापस नहीं आता है। मगर आज जो हम बात करने वाले हैं वो ट्रीटमेंट अगर आप करेंगे तो मुझे लगता है उसमें बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि मैंने ऐसे मेरे आंखों के सामने केसेस देखे हैं जिन लोगों को इसमें बेनिफिट मिला है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो आपको आपके रूटीन के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें शामिल करनी है, जैसे एक्सरसाइज हो गया, जिसमें भी थोड़ी इंटेंस एक्सरसाइज जैसे रनिंग हो गई, साइकिलिंग हो गई, एंटीऑक्सीडेंट का जो आपके खुराक के अंदर आप जो ले रहे हैं उसके अंदर बढ़ाना है, उसमें फ्रूट्स हो गए, सब्जियां हो गई, न्यूट्रिशन हो गए, कुछ सप्लीमेंट्स हो गए, मल्टीविटामिन्स हो गए, ये आपको बढ़ाना है। उसके बाद में आपके खाने के अंदर मेनली आपको अल्कलाइन चीज़ें बढ़ानी है। अल्कलाइन चीज़ें आप जितनी बढ़ाएंगे उतना ही आपको इस डिसीज़ के अंदर फ़ायदा मिलेगा, ये डिसीज़ रुक जाएगा या आपको इम्प्रूवमेंट भी दिखेगा। सबसे जो प्रोमिनेंट जो इसका ट्रीटमेंट है वो मैंने पाया है कि अगर आपने kangen water का नाम सुना हो, देखिए यहाँ पे मैंने kangen water का जिक्र इसलिए किया क्योंकि kangen water की जो प्रॉपर्टीज़ है वो इस डिसीज़ के लिए प्रॉपर है। इस डिसीज़ में जो भी प्रॉब्लम होता है उसके अंदर ये kangen water परफेक्टली काम करता है। देखिए ध्यान से सुनिए, हमने शुरुआत में डिस्कस किया कि जो मेलानिन नाम का तत्व है वो कम हो जाने की वजह से, उसका प्रोडक्शन नहीं होने की वजह से ये सफ़ेद दाग धब्बे दिखते हैं। तो ये प्रोड्यूस कौन करता है? मेलिनोसाइट्स नाम के जो सेल्स है वो। तो सेल्यूलर लेवल पे काम करने के लिए Kangen water is the perfect option. क्यों? क्योंकि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो माइक्रो क्लस्टर है, यानी कि उनकी साइज़ इतनी माइक्रो है कि हमारे सेल्यूलर लेवल पे सेल के अंदर पेनिट्रेट हो सकते हैं और उसको प्रॉपर फंक्शनिंग में वापस ला सकते हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं जिनके अंदर इम्प्रूवमेंट आने लगा है, इसकी वजह से आप लोगों को ये चीज़ मैं बता रहा हूँ। दूसरी जो प्रॉपर्टी एंटीऑक्सीडेंट, वो उसके होने से क्या होता है कि जो न्यू सेल जनरेशन का काम है, जो मेलिनोसाइट सेल डेल हो चुके हैं, जो मर चुके हैं, प्रॉपर काम नहीं कर पा रहे हैं, उसको रिप्लेस करके नए सेल को जनरेट कर सकता है। ऐसा साइंटिफिकली कहा जाता है कि अगर हमारे सेल के अंदर -50 मिली वॉट से पावर ज़्यादा हो जाए तो धीरे धीरे नए सेल जनरेट होना शुरू हो जाते हैं। तो kangen water जो है वो -700 तक का पावर जनरेट कर सकता है, उसकी माइनस ORP 700 to 800 तक की है। तो जो न्यू सेल जनरेशन है वो भी काफ़ी फास्ट हो जाता है, जिसकी वजह से जो मेलिनोसाइट्स नाम के सेल है वो भी जल्दी रिजनरेट होते जाएंगे और वो ठीक तरीके से काम करने लगेंगे। और तीसरी जो प्रॉपर्टी है, इसका जो पानी का नेचर है वो अल्कलाइन है। तो अल्कलाइन होने की वजह से जो सेल एसिडिक नेचर के हो गए हैं उसको जल्दी से वो न्यूट्रल कर देंगे और उसको अल्कलाइन होने की वजह से वो ठीक तरीके से काम भी कर पाएंगे। तो ये जो तीनों प्रॉपर्टियां हैं वो परफेक्टली डिसीज़ के ऊपर बैठती हैं और ये सिर्फ थियोरी नहीं है, मैंने ऐसे केसेस देखे हैं जिनके अंदर इम्प्रूवमेंट आया है, इसकी वजह से मैंने ये ऑप्शन आपके साथ में शेयर किया है। अगर आप भी ये kangen water try करना चाहते हैं तो अगर आपके आसपास किसी के घर पे ये डिवाइस लगा हो तो आप उसको पानी को ट्राई कर सकते हैं, या कहीं पे सेंटर हो जहाँ पे पानी कोई बेचता हो तो भी आप वहाँ से मंगवा सकते हैं, या फिर अगर आप इसे ख़रीदना चाहें तो ख़रीद कर अपने घर पर लगा सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ एक डिसीज़ के लिए नहीं है, ये हमारी पूरी हेल्थ के लिए, हेल्थ का प्रोटेक्शन है। बहुत सारे डिसीज़ में इसका बेनिफिट है। मेरे चैनल पर आपको ये पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी kangen water के रिलेटेड कि ये कैसे काम करता है, कौन से डिसीज़ में, बहुत सारे विषय पे हम लोगों ने बात की है और आगे भी हम लोग इसके विषय पे बात करेंगे कि kangen water कैसे काम करता है। तो जैसे कि कहा जाता है कि इसके कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, ठीक है, मगर ये ऑप्शन है, ये आपको नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा। ठीक है, अगर आपको फ़ायदा ज़्यादा ना हो तो नुकसान तो नहीं ही पहुंचाएगा। आप इसका ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही सेफ़ ऑप्शन है। मुझे मालूम है कि जिस लोगों को ये प्रॉब्लम होती है तो वो कितने मेंटली डिप्रेस रहते हैं, कितने डिस्टर्ब रहते हैं, उनकी ज़िंदगी जो नॉर्मल होती है उससे काफ़ी बदल जाती है और वो कॉन्फिडेंस नहीं जुटा पाते हैं अपनी लाइफ जीने के लिए। तो उनके लिए आशीर्वाद।
हो सकता है। आप इसे ट्राई कर सकते हैं। कैसे ट्राई करना है? 9.5 जो पानी है, यानी kangen water के अंदर अलग अलग प्रकार के पीएच के पानी अवेलेबल है, उसमें जो 9.5 पानी है उसको आपको जितना हो सके उतना लाइव पीना है। लाइव के अंदर एक्टिव हाइड्रोजन होता है, जिससे कि हमारे सेल्यूलर लेवल पे इंटेंस लेवल का वर्क होता है और उसको जल्दी से रिपेयर कर लेता है। तो 9.5 लाइव वाटर ज़्यादा पीजिए और बाहर जो स्किन के ऊपर जो white spot हो गए हैं उसके ऊपर 2.5 जो एसिडिक वाटर है, जब हम लोग 11.5 वाटर निकालते हैं तो वेस्टेज में जो पानी निकलता है 2.5, वो काफ़ी एसिडिक नेचर का होता है, वो बाहर स्प्रे करिए। दोनों ओर से काम कीजिए, बाहर से भी और अंदर से भी। 9.5 अंदर से काम करेगा, 2.5 बाहर से पानी काम करेगा, जिससे कि फास्ट रिकवरी आएगी। इसके बारे में अगर आपको कुछ ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मुझे बता सकते हैं, मैं ट्राई करूंगा कि आपकी जो क्वेरी है उसे मैं सॉल्व कर सकूं। और हाँ, ये चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना, क्योंकि इस चैनल पर हम लोग होलिस्टिक हेल्थ के ऊपर बात करते हैं।